हालो फ्रेंड्स प्राभा की फुलवारी में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे पौधों की जो पेरेनियल हैं ये सालो साल आपके गार्डिन में बने रहते हैं एक बार आप इस पौधे को ले आए और आपने अच्छी केर कर ली तो ये बहुत लंब समय तक आपके पास बने रहेंगे और बहुत सुन्दर सुन्दर फूल आते हैं इन में ये पौधे उड़ी होते हैं और थोड़े बड़े साइज के होते हैं छोटे प्री के आकार के ये पौधे धीरे-धीरे हो जाते हैं तो इन्हें जब भी आप लगाएं तो 14 इंच से बड़े गमले में लगाएं 16 इंच, 18 इंच, 20 इंच के गमले इसके लिए प्रयाप्त होंगे और ये पौधे ठंड के कुछ समय को छोड़ कर लगभग साल भर ऐसे फूल देते रहते हैं उसमें से ये पहला पौधा है पिकौक प्लांट हाँ दोस्तो इस पौधे को पिकौक प्लांट कहते हैं इसके फूल इस तरह से बहुत ही खुबसूरत रंग में आते हैं ये औरेंज और ये लोका सेड हैं बहुत खुबसूरत तिन चार रंग में इसके फूल आते हैं पत्ते इसके इस तरह हैं बहुत कुछ पत्ते इसके गुलमोहर से मिलते जुलते हैं लेकिन ये गुलमोहर नहीं है दोस्तो इसके फूल ऐसे हैं एक और पौधा होता है जिसे हम मोरपंखी के नाम से जानते हैं पर उसमें पत्ते होते हैं फूल कभी भी नहीं आते हैं और ये पिकॉक प्लांट है एक ट्री के अकार में हो जाता है और बहुत सुंदर फूल लगभग आठ नौ महिने जाड़े को कुछ दिन छोड़कर इसी तरह से इसमें फूल आते रहते हैं इस पूधे में इस तरह से इसकी फलियां बनती हैं देखिए और इन फलियों से सुख जाने पर बीज लेकर बहुत आसानी से हम इस पूधे को उगा सकते हैं देखिए इस साइज का ये पौधा है ये मिट्टी में लगा हुआ है दोस्तों और बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ है और आज का दूसरा पौधा है दोस्तों ये कचनार का पौधा है इसके फूल इस तरह से फौाइट रंग में है इसके भी फूल दो-तीन रंग में आते हैं ये उजली वाली वेराइटी है और बहुत ही खुबसूरत इसके फूल इस तरह से हैं इसकी पतियां इस तरह से भाई लोब्ध है ऐसे लगता है जैसे दो पत्तियों को सटा दिया गया है तब इसकी पतियां बनी है और पत्तियां भी इस आकार की होने के कारण बेहद खुबसूरत लगती है इस तरह से ये भी एक छोटे पेड का आकार ले लेता है देखिए नीचे से इस तरह से ये आया है और बहुत खुबसूरत फुल दे रहा है ये सारी इसकी कलिया है जो इस तरह से बंच में बनती है चार या पांच का बंच होता है और हर नोड से ऐसे इसकी कलिया निकली होती है और ये इसकी फलियां हैं, देखिए, इस तरह से इसके भी सीड को सुखने के बाद तोड़ कर इससे बहुत आराम से हम पौधे बना सकते हैं। दोस्तों ये जो कचनार का पौधा है, इसकी बहुत ज़्यादा मेडिसीनल वैलू है, इसके पत्ते, फूल, फलियां, कलियां और यहां तक की इसके छाल भी मेडिसीन बनाने के काम में आते हैं। इसकी फलियां और इसके फूल की सबजी, अचार बना कर खाया जाता है, और बहुत तरह की दवाईयों में इसका उप्योग किया जाता है। तो यह हमारे लिए बहुत बैलूएबल प्लांट है। और यह पौधा भी जाड़े के कुछ दिनों को छोड़कर लगभग आठ नौ महीने इसी तरह फूल देता रहता है। दोस्तो आज का तिसरा पौधा यह चांदनी का पौधा है और इसे तगड़ भी कहते हैं। इसमें दो तरह का पौधा होता है, एक मल्टी पेटल होता है और यह पौधा सिंगल पेटल वाला है। इसकी बहुत ही गहरे हारे रंग की पतियां होती हैं और उस पे यह उजले उजले फूल जो बहुत आकरसित करते हैं। और सायद ही कोई गार्डेन होगा जहां यह भूल नहीं पाया जाता होगा। यह पौधा भी थोड़े बड़े साइज का होता है। तो अगर आप इस पौधे को लगाते हैं तो इसे बड़ा पौट दे। छोटे पौट में कभी नहीं लगाई। बड़े पौट में बहुत अच्छी तरह चलता है यह पौधा। और देखिए यह भी उड़ी होता है इस तरह से और अभी यह पौधा लगभग छे फुट का है। यह पौधा भी लगातार साल भर इस तरह से फुद देता रहता है। तो दोस्तो अगर आप ऐसे पौधे की तलास में हैं जो एक बार लगाएं और लगभग साल भर आपके गार्डन में फूल देते रहें तो यह तीनों पौधे आपके लिए बेहतर साबित होंगे और इन पौधों को एक बात का ख्याल रखिए जब भी लगाईए तो बड़ पौध में लगाईए या आपके पास जमीन में लगाते हैं तब तो यह पौधे बहुत अच्छी तरह चलेंगे और दोस्तो यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सबिस्क्राइब करें दोस्तों बाय फ्र करें दोस्तों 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 करें दोस्तों